बढ़ाओ रिटन जब वो एकांत में बेठाओ अकेला तब उस छण आपके दिल की बातां उससे जाते रहते हैं और एक बात और सुन लो अगर मंदिर में नहीं बोल सकते तो घर में जो शिवलिंग होता है घर के अंदर शिवलिंग रखते क्यों है आप लिंग महापुराण के अंतरगा तो उसको स्वन कर सकते हैं लिंग पुराण के अंतरगा घर के अंदर शिवलिंग क्यों रखा जाता है घर के अंदर शिवलिंग क्यों रखते हैं और किती सुन्दर बात हमारी शिव महा पुरान की कथा करती है लिंग पुरान की कथा करती है इसकंद पुरान की कथा करती है कुर्म पुरान करती है पद्म पुरान करती है और ब्रह्म विवर्त पुरान करती है घर में शिवलिंग है और मान लो घर में आपने रोज बाबा को जल चड़ाया रोज आपने पूजन करी रोज आराधना करी रोज शिव जी को जल समर्पित कर रहे हो और मान लो बीच में रजो धर्मा गया या आप कहीं चले गए और घर में कोई पूजन करने वाला नहीं है तो शिव महापुराण की कत्था यहां तक कहती है कि घर में जो शिवलिंग है अगर आप उसको ना चुएंगे बाहर भी चले गए रखा हुआ है किसी ने जल भी नहीं चड़ाया किसी ने पुष्प भी नहीं चड़ाया किसी ने कोई चावल का दाना भी नहीं चड़ाया अगर आप घर में रखी हुई एक बेल पत्र भी भले वो सूख गई हो कैसी भी हो अगर बेल पत्र सूख भी गई हो तो वो बेल पत्र भी आप शिव जी के पास में रखकर चले जाएंगे तो आपने किते दिन जल नहीं चड़ाया उस का आते में रहे गई सरी दोश नहीं लगेगा एक बेल पत्र में वो फल होता है एक बेल पत्र में वो बल होता है कि गंगा के जल के बरावर सर्यू के जल के बराबर कावेरी छिपरा नर्वदा के जल के बराबर बेलपत्री मातर शिव के करीब में रखी रहती है तो वो जल के बराबर ही रखी रहती है कि रोज आप जल चणा रहे Hopefully घर के लोगों से इतना तो कह सकते हो कि मुझे हाथ नहीं लगाना, मेरे को बाहर जाना है, तुम्हें एक काम करो, ये बेलपत्री शिवजी के पास रख दो, मैंने यहां रखी है, मैंने यहां पर रखी है, ये बेलपत्र आप शंकर जी के पास में रख दो, इतना तो कह सकते हो, इतना तो बगवान का बढ़न कर स एक बेल पत्त शिव को समर्थिक करें और दस दिन हो गए आठ दिन हो गए पंद्रा दिन हो गए बीज दिन हो गए कोई बात आए दुखी मत होना शिव तुमारे है और तुम शिव के बटकना नहीं है तुम शिव के हो शिव तुमारे है यह जरूर है घर से जब जाओ तो शिवलिंग तुमारे घर में जो पारत का नरवदा का कंकर्शन कर जो रखा हुआ है जो शिवलिंग है उसको कह कर जाना बाबा तेरा घर है तुझे समालना है हम भी तेरे हैं तेरे भरोसे पर जा रहे हैं तेरे भरोसे पर वापिस आएंगे ऐसी कृपा करना जिस कारे के लिए जा रहे हैं वो कारे तू साथ चल और उसको सभल कर देगा यह जाने कोन ने तुमको अकल दे दी ना जाने कौन ने तुमको एसी बुद्धी दे दी कि भगवान को डलिया में लेकर जहां जाओ भगवान को डलिया में लेकर जाओ ये कौन ने अकल दी ये कौन ने बुद्धी दी तुमको कौन ने कहा तुमसे कि तुम भगवान को डलिया में बिठा कर उनके धक्के खिलाओ ना जाने कौन नारी कैसी ना जाने कौन पुरुष के साथ तुम्हारे हाथ जूटे हो रहे हैं पात्र जूटे हो रहे हैं यह अकल दी कौने तुमको कि इनको साथ में ले लेकर घुमो ना वो घर का सेठ है घर का मालिक है तुम कहीं पर भी जाओ सम्हालना उसकी जवाबदारी सम्हालना उसकी जवाबदारी शिवलिंग है घर में रखो आप अगर घर से बाहर जा रहे हो कहीं जा भी रहे हो तो तुमारे घर में लड़ू को पाले ठापुर जी है बिराज रहे हैं उनके लिए डबी में मिश्री रख कर आओ, जैसे तुम कहीं जाती हो, तो बच्चों के लिए कुछ रख कर आती हो, यहां आई हो, तो रोटी बना कर आई हो, पती के लिए टिफिन लगा कर आई हो, बच्चों का टिफिन लगा कर आई हो, कोई बच्चा वापिस आएगा तो तुम पाले विश्वास जगाना धोंग नहीं प्रपंच नहीं चल नहीं दिल से भाव जागरित करिया हमारे भीतर से भाव जागरित होगा तू भगवान में तो भगवान में देगा 24 गंटे